और दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में फिर से एक बार। आज हम बात करने वाले हैं rantac 150 tablet के बारे में। rantac 150 tablet जेबी केमिकल द्वारा बनाई गई है। इसमें रैनिटिडिन कंटेंट है। तो और चलो और भी जानते हैं इसके बारे में, जैसे इसके यूजेस, साइड इफ़ेक्ट और सब कुछ। तो चलो वीडियो को शुरू करते हैं। rantac tablet के लाभ: गैस्ट्रो रिफ्लेक्स डिजीज, गैस्ट्रोस्पेगल रिफ्लेक्स रोग एक क्रोनिक कंडीशन है जिसका ऐसा इसलिए होता है क्योंकि आपके पेट के ऊपर की मांसपेशियां बहुत अधिक आराम करती है और पेट के संक्र सामग्री को आपकी एसोफेगल का मुंह में वापस आने देती है। rantac 150 tablet H two receptor antagonist नामक दवाओं के समूह से संबंधित है। यह आपके पेट द्वारा बनाए जाने वाले एसिड की मात्रा को कम करता है और हार्टबर्न, एसिडिटी से जुड़े दर्द से राहत देता है। इससे प्रभावी होने के लिए आपको इसे ठीक वैसे ही लेना चाहिए जैसे आपको बताया गया है। पेट के अल्सर आमतौर पर नॉन स्टेरॉयडल एंटी इंफ्लामेटरी या हेलिकोबैक्टर पाइलोरी बैक्टीरिया के कारण होते हैं। वे दोनों उस एसिड के खिलाफ पेट की सुरक्षा को ख़त्म कर देते हैं जिसे खाने को पचाने के लिए पेट बनाता है। यह पेट को नुकसान पहुंचाता है और जिसके कारण अल्सर बनता है। इन अल्सर के इलाज के लिए rantac 150 tablet का इस्तेमाल किया जाता है। यह पेट में बनाने वाले एसिड की मात्रा को कम करता है जिससे अल्सर डैमेज नहीं होता क्योंकि यह अपने आप ठीक हो जाता है। अल्सर के कारण क्या हुआ है उसके आधार पर आपको अन्य दवाएं दी जा सकती है। आप, आपको दवा के प्रभावी तरीके से काम करने के लिए डॉक्टर द्वारा बताई गई अवधि तक इसे लेते रहना होगा, भले ही लक्षण दिखाई देना बंद हो जाए। इसे पेट में एसिड की मात्रा कम करने, पेट में अल्सर होने से बचने के लिए भी दिया जा सकता है। rantac tablet के कुछ साइड इफ़ेक्ट। इस दवा से होने वाले अधिकांश साइड इफ़ेक्ट में डॉक्टर की सलाह लेने की ज़रूरत नहीं पड़ती है और नियमित रूप से इस दवा का सेवन करने से साइड इफ़ेक्ट अपने आप समाप्त हो जाते हैं। अगर साइड इफ़ेक्ट बने रहते हैं या लक्षण बिगड़ने लगते हैं तो अपने डॉक्टर से सलाह लें। rantac के कुछ सामान्य साइड इफ़ेक्ट जैसे नींद आना, सिर दर्द, थकान, कब्ज, डायरिया। rantac tablet का इस्तेमाल कैसे करें? इस दवा की खुराक और अनुमाप की अवधि के लिए अपने डॉक्टर से सलाह लें। इसे साबुत निगले, ना चबाए, ना कुचले, ना ही तोड़े। rantac 150 tablet को खाने के साथ या भूखे पेट भी ले सकते हैं, लेकिन यह बेहतर होगा कि इसे तय समय पर लिया जाए। ये जानकारी आपको कैसी लगी दोस्तों? अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और अंत तक देखने के लिए धन्यवाद।